हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं आपका अपना साथी शिवशंकर मिश्रा Legal Darpan चैनल में स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जमीन का रजिस्ट्री कराने के पहले आपको कौन-कौन से बिंदुओं पे ध्यान देना चाहिए। जमीन का रजिस्ट्री करने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होती है, दस्तावेज की आवश्यकता होती है और जमीन का रजिस्ट्री कौन कर सकता है, यानी जमीन की रजिस्ट्री से संबंधित संपूर्ण जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो देखने के बाद अच्छा लगे तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, जब आप कोई ज़मीन खरीदना चाहते हैं या खरीदने की सोच रहे हैं तो खरीदने से पहले आपको बहुत सारे पहलुओं को ध्यान में देना जरूरी होता है। और बहुत सारे बात आपके मन में आता है कि ज़मीन जो बेच रहा है उसके नाम पे ज़मीन है या नहीं, ज़मीन का रेट तो ज़्यादा नहीं ले रहा है। तो ये सब बातें जो आपके दिमाग में आती हैं, इसी को के डॉट को आज मैं क्लियर कर दूंगा कि आपको ये बात अब आगे से कभी नहीं आएगी जब आप ज़मीन खरीदने जाएंगे तो। तो आपको ज़मीन खरीदने से पहले सबसे पहले आपको ज़मीन का जो है वो रेट के बारे में बहुत कुछ आपके दिमाग में चलता रहता है, तो इसीलिए आपको ज़मीन का रेट पता करना चाहिए। अब रेट में दो स्थिति आती है, एक तो बाजार का रेट होता है, एक होता है सरकारी रेट। तो बाजार का रेट और सरकारी रेट दोनों आपको पता करना बहुत ही जरूरी होता है। जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसको खरीदने से पहले आपको जब बाजार रेट और सरकारी रेट पता करना जरूरी होता है, क्योंकि उसी के हिसाब से आपका स्टाम्प ड्यूटी तय होता है और उसी के हिसाब से आपका स्टाम्प ड्यूटी लगता है। अब आपके दिमाग में आते हुए कि चलो बाजार का रेट तो मैं पता कर लूंगा, लेकिन सरकारी रेट हमें कैसे पता चलेगा? तो किसी भी जमीन का सरकारी रेट जो है उस स्टेट की राजस्व विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट से आपको मिल सकता है, आप वहां पे जाके पता कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट जिस स्टेट में आप रहते हैं उस स्टेट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस वेबसाइट पे जाके आप उसका पता लगा सकते हैं। सेकंड, आपके दिमाग में आता रहता है कि कितने स्टाम्प ड्यूटी लगेगा। तो सेकंड पहलू जो आपको ध्यान देना है कि स्टाम्प पेपर जब आप खरीदें तो स्टाम्प पेपर आपको कितने का खरीदें, तो स्टाम्प पेपर आप उतने का ही खरीदेंगे जितने का सरकारी रेट है, और सरकारी रेट पे जो भी परसेंट आपके स्टेट में है, जैसे किसी स्टेट में पांच परसेंट होता है, किसी में दस परसेंट होता है, किसी में छह परसेंट, हर एक स्टेट का जो है सरकारी रेट मतलब स्टाम्प ड्यूटी जो है वो अलग अलग है। तो उस रेट के हिसाब से मान लीजिए बीस लाख की प्रॉपर्टी है, अब बीस लाख जो है उसका सरकारी रेट है, बाजार रेट पे नहीं होता है तय स्टाम्प ड्यूटी, सरकारी रेट पे होता है। तो सरकारी रेट यदि बीस लाख का है तो बीस लाख का यदि पांच परसेंट ले रहा है तो वो पांच परसेंट जितना बनेगा उतने का आपको स्टाम्प ड्यूटी पे करने पड़ेंगे, उतने का ही आपको स्टाम्प पेपर लेना पड़ेगा। थर्ड स्टेज होता है कि जमीन खरीदने और बेचने का पेपर बनवाना पड़ता है। पेपर में जैसे सेल डीड आपका बनेगा तो सेल डीड बनाइए, या फिर यदि पावर ऑफ अटॉर्नी हो रहा है तो पावर ऑफ अटॉर्नी बनेगा। तो जो भी है, तो जमीन का खरीदने और बेचने का जो पेपर है वो पेपर तैयार होता है। अच्छा, पेपर में आपको बहुत सारे चीजें आपको ध्यान देना जरूरी होता है।
जैसे कि आप जो भी पेपर बनाए उसमें जो सेलर हैं, जो जमीन को सेल कर रहे हैं, उसका डिटेल पूरा होनी चाहिए, परचेजर का पूरा डिटेल होनी चाहिए, वो कहाँ के रहने वाले हैं, क्या उनका नाम है, एड्रेस क्या है, उनके पिताजी का नाम क्या है, सारा डिटेल वो सेल डीड में मेंशन करना पड़ता है। फिर उसके बाद जो है जमीन का पूरा डिटेल रहना चाहिए कि जमीन का खाता नंबर क्या है, खेसरा नंबर क्या है, कौन से खतियान में आता है, ठीक है। तो जमीन का जितना आपको डिटेल है वो होना बहुत ही जरूरी है। ये सारा विवरण आपको इस पेपर के अंदर लिखा होना चाहिए, इसमें रजिस्ट्री पेपर में पूरा होना चाहिए। आपको जितना भी जो खरीद रहे हैं, जो बेच रहे हैं, उसका आईडी का और एड्रेस, माने ये सारा कुछ होना चाहिए। उसके बाद जमीन का भी आप पूरा डिटेल उसमें लिखा होना चाहिए। इसके साथ जो भी नियम एवं शर्त हैं, जो टर्म कंडीशन है, वो आ, कानूनी प्रक्रिया को पालन करता हो, वो सब होनी चाहिए। इसके लिए आप एक अच्छे वकील को कर लेना और अच्छे वकील के माध्यम से ही आप जमीन की रजिस्ट्री करवाएं तो आपके सारा कुछ फ्यूचर के लिए भी सही रहेगा, आपके मन में कोई डाउट नहीं रहेगा। नेक्स्ट आता है कि जब आप सरकारी रेट पता कर लेते हैं, बाजार भाव पता कर लेते हैं, स्टाम्प ड्यूटी खरीद लेते हैं, पेपर बनवा लेते हैं, इसके बाद अगला स्टेप जो है आपको जाना पड़ता है रजिस्ट्रार के पास। आप रजिस्ट्रार के पास जाते हैं रजिस्ट्री करवाने के लिए, तो जमीन का रजिस्ट्री आप उनके पास जाइए रजिस्ट्रार के पास अपने पेपर लेके। उसके बाद जो जमीन व्यक्ति जमीन बेच रहा है और जो खरीद रहा है उन दोनों को एक साथ में रजिस्ट्रार के पास भी जाना पड़ता है। इसके अलावा आपको दो गवाह ले जाने पड़ते हैं और गवाह के आधार कार्ड और वोटर कार्ड, आईडी प्रूफ यानी आईडी और एड्रेस प्रूफ होनी जरूरी होती है। ऑफिस में रजिस्टर पेपर को सबमिट कर दें। इसके बाद रजिस्ट्रार जमीन खरीद और बेच रहे व्यक्ति से कुछ सामान्य सवाल पूछ सकते हैं, वैसे नहीं भी पूछते हैं, और उनके सभी उंगलियों के जो है वो वहां पे पेपर पे निशान लेते हैं, फिर आंखों को भी स्कैन कर सकते हैं। फिर क्रेता विक्रेता दोनों से हस्ताक्षर करवाते हैं, उनका साइन करवाते हैं, जो जमीन बेच रहे हैं और खरीद रहे हैं दोनों का साइन होता है। फिर रजिस्ट्री का कार्य जो है आपको पूरा हो जाता है। इसके बाद आपको एक रिसीट दिया जाता है, एक रसीद दिया जाता है, इसे आप संभाल के रखें, क्योंकि इस रसीद के बिहा पे ही, क्योंकि रजिस्ट्री करने में कुछ प्रोसेस लगता है, कुछ टाइम लगता है, कुछ दिन लग सकता है। तो आप जो है जब आपको बोलेगा उस डेट को आप जाइए उस रसीद लेके, उस रसीद उसको दिखाइए, फिर आप वहां से अपना डॉक्यूमेंट उस रसीद को दिखा के रजिस्ट्रार के पास से जमीन का पेपर जो है रजिस्ट्री वो आप निकाल लीजिए। यदि जमीन के रजिस्ट्री में कोई दिक्कत हो गया तो आप इसके ओरिजिनल पेपर रजिस्ट्री मिल जाने के बाद आप इसको जो है कोई दिक्कत हुए तो ऑनलाइन सुधार करवा सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट बात है फ्रेंड्स कि यदि आपका जमीन रजिस्ट्री हो जाता है तो रजिस्ट्री करने के बाद आप उसको तुरंत दाखिल खारिज करवा लें, क्योंकि जब तक जमीन का म्यूटेशन नहीं होता है, दाखिल खारिज नहीं होता है, तब तक आप जो है मालिकाना हक प्राप्त नहीं कर सकते हैं, आपको ऑनरशिप प्राप्त नहीं होता है। इसीलिए जमीन का म्यूटेशन कराना बहुत जरूरी है, दाखिल खारिज कराना बहुत जरूरी है। कई स्टेट में ये ऑनलाइन की सुविधा भी कर दी है, तो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, जैसे हो, आप अपने स्टेट के हिसाब से जाके दाखिल खारिज करवा लीजिए जमीन का रजिस्ट्री कराने के बाद। जैसे ही आप दाखिल खारिज करा लेंगे, वो ओनरशिप ट्रांसफर हो जाता है आपके नाम पे, आपके नाम पे फिर वो जमीन हो जाता है। यदि आप दाखिल खारिज नहीं कराते हैं तो आपका जमीन जो है वो जो बेचा है जमीन वो आप अभी आपको बेचा है, आपने दाखिल खारिज नहीं करवाया, आपने सोचा मैंने रजिस्ट्री करा लिया, मेरा जमीन हो गया, लेकिन वो जमीन ऐसे आपका नहीं हो सकता है, इसके लिए दाखिल खारिज कराना पड़ता है, नहीं तो वो किसी तीसरे व्यक्ति को भी वो जमीन बेच सकता है, रजिस्ट्री कर सकता है। इसीलिए ये ध्यान देने वाली बात है कि आप इस परेशानी को नहीं झेलें। इस परेशानी से आपको बचने के लिए आपको जमीन का जो है वो दाखिल खारिज कराना बेहद ही जरूरी है। अब फ्रेंड्स, आपके मन में जब रजिस्ट्री हो जाता होगा तो रजिस्ट्री होने के बाद बहुत सारे प्रश्न आते होंगे आपके दिमाग में, जैसे कि मार्केट का वैल्यू और सरकारी रेट हम कैसे पता करेंगे। मैंने कुछ बताया है इसके बारे में, लेकिन आप राजस्व विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करके गवर्नमेंट लैंड रेट आप चेक कर सकते हैं कि सरकारी रेट क्या है, उसको आप चेक कर सकते हैं। घर बैठ के ही आप चेक कर सकते हैं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। वो हर एक स्टेट के हिसाब से उसका साइट बना हुआ है, उस साइट पे जाइए, आप वहां पे चेक कर सकते हैं। स्टाम्प ड्यूटी भी आप अपने एरिया के हिसाब से जितने जमीन की कीमत है, जमीन का जो आ, सरकारी रेट है, वो सरकारी रेट का जितना भी स्टाम्प ड्यूटी जो परसेंट आपके स्टेट में, हर एक स्टेट में अलग अलग स्टाम्प ड्यूटी लगता है, तो जितने परसेंट बना उस परसेंटेज के हिसाब से आप जो है स्टाम्प ड्यूटी भरिए। वो स्टाम्प ड्यूटी एक टैक्स के रूप में सरकार लेता है, उतने का आप अपना स्टाम्प पेपर खरीदिए। अब फ्रेंड्स, सबसे महत्वपूर्ण बात यह होती है कि जमीन के खरीदने से पहले आपके दिमाग में आता है कि जमीन जो व्यक्ति बेच रहा है, क्या उस व्यक्ति के नाम पर वह जमीन है या नहीं है। इस इस बातों को जानने के लिए आपके दिमाग में बहुत से ख्यालात आते रहते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप खतियान निकालिए। यदि ऑफलाइन चाहते हैं तो खतियान निकालिए, खाता नंबर निकालिए, खेसरा नंबर निकालिए, उससे आप पता कर सकते हैं। ऑनलाइन भी यही स्थिति है। ऑनलाइन जो है, जिस स्टेट में ऑनलाइन की सुविधा है वहां पे वेबसाइट पे जाइए। वेबसाइट पे जाने के बाद जो खाता नंबर है, खेसरा नंबर है, वो भूला की भूलेख के वेबसाइट को ओपन करें और वहां पे खाता खेसरा नंबर आप डालिए। जमीन का असली मालिक कौन है वो जमीन का पूरा चेन आ जाएगा। जो जमीन को खरीदने से पहले आपको चेन का भी चयन करना चाहिए कि पेपर देखना चाहिए कि पहले जमीन किसके नाम पे था, फिर फिर उसने किसको बेचा, फिर किसको बेचा, फिर किसको बेचा, पूरा चेन बना हुआ था। इसीलिए जमीन को खरीदने से पहले आपको उस चेन का पता करना चाहिए, चेन के बारे में आपको जानना चाहिए।
अब फ्रेंड्स आता है कि जमीन का रजिस्ट्री करने के लिए कौन-कौन से दस्तावेज की जरूरत होती है, कौन से पेपर होनी चाहिए। तो जमीन का रजिस्ट्री करने के लिए आपको पहचान पत्र होना चाहिए, आपका आईडी प्रूफ होना चाहिए, जमीन का जो पहले का पेपर है वो पेपर होनी चाहिए, ठीक है, ये सारे चीजें, बैनामा का पेपर होनी चाहिए। ये सब पेपर के साथ आप जमीन का रजिस्ट्री के प्रॉपर जो दस्तावेज होते हैं पूरा कर सकते हैं, दस्तावेजों की जो श्रृंखला है उनको पूरा कर सकते हैं। तो ये सारे पेपर आपके पास होना चाहिए रजिस्ट्री करने के लिए। मेनली रूप से आपका जो गवाह है उसका आईडी प्रूफ एड्रेस प्रूफ होनी चाहिए, फिर जो क्रेता और विक्रेता है उनका आईडी प्रूफ एड्रेस प्रूफ होनी चाहिए, और जमीन का जो पहले पेपर है, जो व्यक्ति जमीन बेच रहे हैं उनका पेपर वहां पे होना चाहिए कि ना ये ना ये जमीन हम दे रहे हैं। यदि पेपर नहीं भी है तो उनका खाता खेसरा नंबर यदि है तो वो खतियान से पता चल जाता है, खाता खेसरा नंबर आपका होना चाहिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि क्या है। वैसे रजिस्ट्रार के पास सारे डिटेल रहता है, वो पता कर लेते हैं, ठीक है। तो ये सारे चीजें आपके पास होना चाहिए, क्योंकि आजकल जो है समस्या बढ़ती जा रही है कि जमीन जो व्यक्ति ले बेच रहे हैं वो एक व्यक्ति को भी बेच दिए, फिर वही जमीन दूसरे व्यक्ति को भी बेच दिए, फिर तीसरे व्यक्ति को भी बेच दिए। अब जो व्यक्ति खरीद रहा है वो व्यक्ति समझ नहीं पा रहे हैं। समझने का यहाँ पे मेन है कि आप जमीन खरीद रहे हैं तो पहले देख लीजिए कि जिस व्यक्ति ने आपको जमीन बेच रहा है वो व्यक्ति के नाम पे वो जमीन है या नहीं है, पहली बात ये होती है। फिर रेट पता कर लीजिए, फिर उसके बाद जो है उस हिसाब से स्टाम्प ड्यूटी आप भरिए, उसका स्टाम्प पेपर खरीद लीजिए। और सबसे अहम बात जो है उस जमीन का चेन देख लीजिए कि पहले किसके नाम पे जमीन था, फिर किसके नाम पे आया, फिर किसके नाम पे आया, ये चेन आप पता कर लीजिए। चेन पता कर लेने के बाद आप जब रजिस्ट्री करा लेते हैं तो रजिस्ट्री कराने के बाद सबसे अहम बात यह है कि आप जमीन का दाखिल खारिज कराना कभी नहीं भूलें। जमीन का म्यूटेशन अवश्य ही करा लें, क्योंकि जब तक आप म्यूटेशन नहीं कराएंगे तब तक आपको मालिकाना हक प्राप्त नहीं होगा, और मालिकाना हक प्राप्त नहीं होगा तो कोई दूसरा व्यक्ति जो भी है वो उस जमीन पे राइट कर सकता है, वो बोलेगा कि नहीं मेरा अधिकार है, यह मेरा जमीन है। तो इसीलिए इन सब पहलुओं को ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। तो I hope कि आप लोगों को अब पता चल गया होगा। फिर भी आपके मन में कोई क्वेरी हो जमीन के रजिस्ट्री से संबंधित तो आप मुझे comment में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब देने का कोशिश करूंगा। आज तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।